बॉलीवुड के किंग shahrukh khan ने अपने फैंस के बीच एक अलग पहचान बनाई है। अभिनेता की एक झलक पाने के लिए उनके फैंस घंटों घंटों उनका इंतजार करते रहते हैं। बीते दो महीनों में shahrukh khan ने काफी कुछ झेला है। उनके बेटे aryan khan को एनसीबी ने अक्टूबर 2021 की शुरुआत में मुंबई से गोवा जाने वाले क्रूज पर एक ड्रग बस्ट में पकड़ा था। स्टार किड पर ड्रग्स की खरीद और लेने का आरोप लगाया गया था, लेकिन बाद में जांच में कुछ भी साबित नहीं हुआ। कई बार अर्जी खारिज होने के बाद आर्यन को जमानत मिलने से पहले लगभग 28 दिनों तक अपने परिवार से दूर जेल में रहना पड़ा। हालांकि 28 अक्टूबर मुंबई हाई कोर्ट की ओर से aryan khan को जमानत मिल गई। aryan khan को जमानत मिलने के बाद shahrukh khan और गौरी खान ने भी राहत की सांस ली। और आज हम इस एक्सक्लूसिव रिपोर्ट्स में aryan khan के बॉलीवुड डेब्यू के बारे में बात करने जा रहे हैं। आर्यन ने बॉलीवुड में कदम रखने से पहले कुछ प्रसिद्ध फिल्म निर्माताओं से बात की थी। हालांकि अब ऐसा नहीं होगा, क्योंकि आर्यन ने अपनी जमानत की शर्तों के मुताबिक अपना पासपोर्ट जमा कर दिया है। हालांकि इसका असर उनकी फिल्म मेकिंग पर नहीं पड़ेगा। aryan khan शहर में रहकर अपनी सभी तैयारियों को शुरू कर सकते हैं। aryan khan इन दिनों फिल्म निर्माण की गहराइयों को जानने की कोशिश कर रहे हैं। बीटीएस की बेहतर समझ पाने के लिए aryan khan एक प्रमुख प्रोडक्शन हाउस के साथ काम करेंगे। हम सभी जानते हैं कि shahrukh khan आदित्य चोपड़ा की YRF और करण जौहर की धर्मा दोनों के बहुत करीब है। ऐसे में उम्मीद की जा रही है कि आर्यन किसी भी प्रोडक्शन हाउस में शामिल हो सकते हैं और अपने अपकमिंग प्रोजेक्ट्स पर काम कर सकते हैं। इसके अलावा उन्हें हाल के दिनों में अक्सर YRF स्टूडियो में जाते देखा गया है। ऐसी भी चर्चा थी कि aryan khan अपने पिता की बहुप्रतीक्षित फिल्म पठान के किसी पहलू पर काम कर रहे हैं।